स्वागत है आपका tips And tips में। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर से। हिमाचल प्रदेश में स्थापित निजी विश्वविद्यालयों में PHD की सौ सीटें कम हो गई हैं। सोलह निजी विश्वविद्यालयों को निजी शिक्षण संस्थान विनियामक आयोग ने इस वर्ष 550 सीटों का ही आवंटन किया है। यूजीसी के अनुसार पर्याप्त सुविधाएँ नहीं होने पर कई विश्वविद्यालयों की सीटों पर आयोग ने कैंची चला दी है। सभी निजी विश्वविद्यालयों की जाँच करने के बाद आयोग ने बीते वर्ष आवंटित 650 सीटों में से 100 सीटों को कम करने का फैसला लिया है। आयोग के अध्यक्ष मेजर जनरल सेवानिवृत्त अतुल कौशिक ने बताया कि गुणात्मक शिक्षा के लिए ये पहल की गई है। आयोग की जाँच में कई निजी विश्वविद्यालयों में PHD करवाने को लेकर कमियाँ पाई थी। इसी आधार पर सीटों में कमी की गई है। इस वर्ष जनवरी में प्रदेश में सभी 16 निजी विश्वविद्यालयों से जारी हुई PHD डिग्रियों की आयोग ने जाँच शुरू की थी। वर्ष 2009 के बाद जारी सभी PHD डिग्रियों का निजी विश्वविद्यालयों से रिकॉर्ड एकत्र कर पाया गया कि कई संस्थानों ने निर्धारित नियमों का पालन किए बिना PHD करवाई। PHD की डिग्री तीन वर्ष की होती है, इसे छह वर्षों के भीतर पूरा किया गया। यूजीसी ने PHD गाइड के लिए आयु सीमा तय की है। सत्तर वर्ष से अधिक आयु वाला गाइड नहीं बन सकता, जबकि कुछ निजी विश्वविद्यालयों में कई शोधार्थियों के गाइड की उम्र बहत्तर से पचहत्तर वर्ष तक भी मिली। नियमों के तहत शोधार्थी को 18 माह कैंपस में रहकर शोध कार्य करना होता है। यह नियम भी पूरा नहीं हुआ। आचार्य, सह आचार्य व सहायक आचार्य जितने शोधार्थी ले सकते हैं, इस नियम की भी पूरी तरह अनदेखी की गई है। कुछ निजी विश्वविद्यालयों ने सहायक आचार्यों को नियुक्त करने के बाद ही उनके अधीन PHD करवाना शुरू कर दिया। इस सब कमियों को देखते हुए आयोग ने इस वर्ष के लिए निजी विश्वविद्यालयों में पर्याप्त सुविधाओं के आधार पर PHD की सीटों में कटौती करने का फैसला लिया है। भारतीय जनता पार्टी ने शुक्रवार को दावा किया कि हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल के तीन खाली पदों को जानबूझकर नहीं भरा जा रहा है ताकि कांग्रेस में अंतर्कलह को टाला जा सके। भाजपा प्रवक्ता रणधीर शर्मा ने कहा कि उनकी पार्टी मंत्रिमंडल में जातीय और क्षेत्रीय असंतुलन का मुद्दा लंबे समय से उठा रही है। उन्होंने आरोप लगाया कि कांगड़ा, मंडी, बिलासपुर और कुल्लू जिलों सहित निचले हिमाचल प्रदेश के साथ मंत्रिमंडल में सौतेला व्यवहार किया जा रहा है। उन्होंने कहा, कांगड़ा राज्य का सबसे बड़ा जिला है जहां से पंद्रह विधायक चुनकर आए हैं और इस बार इनमें से दस कांग्रेस के हैं। इसके बावजूद वह राज्य मंत्रिमंडल में अपनी वाजिब हिस्सेदारी का इंतजार कर रहा है। गौरतलब है कि कांगड़ा से केवल एक विधायक को मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है, जबकि सात विधायकों को चुनकर विधानसभा भेजने वाले शिमला जिले के तीन विधायकों को मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है।
हिमाचल सरकार ने स्कूलों में शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति पर रोक लगा दी है। भाजपा सरकार के समय प्रतिनियुक्ति यानी डेपुटेशन पर नियुक्त 400 शिक्षकों को भी वापस स्कूलों में भेजने के निर्देश दे दिए हैं। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने कहा कि मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के स्पष्ट निर्देश हैं कि शिक्षकों को स्कूलों में प्रतिनियुक्ति पर नहीं भेजा जाए। बीते कई वर्षों से प्रतिनियुक्ति पर डटे 400 शिक्षकों की स्कूलों में वापसी करने के लिए कांग्रेस सरकार ने कमर कस ली है। करीब 400 ये शिक्षक स्कूलों में विद्यार्थियों को पढ़ाने की जगह शिक्षा निदेशालय, उपनिदेशक कार्यालय, डाइट सहित जिला मुख्यालयों से सटे स्कूलों में सेवाएं दे रहे हैं। प्रदेश के कई सरकारी स्कूल शिक्षकों की भारी कमी से जूझ रहे हैं। बावजूद इसके ऐसे शिक्षक भी हैं जो विद्यार्थियों को पढ़ाने की जगह दफ्तरों में लिपिक कार्य करने में जुटे हैं। राजधानी शिमला सहित जिला मुख्यालयों में रहने के चलते इन शिक्षकों ने प्रतिनियुक्ति का जुगाड़ किया है। सत्ता में रही सरकारें इन शिक्षकों को स्कूलों में भेजने की बातें करती आई हैं, लेकिन धरातल पर इस बाबत कुछ नहीं किया गया। अब सत्ता परिवर्तन की जगह व्यवस्था परिवर्तन की बात कहने वाली प्रदेश सरकार ने प्रतिनियुक्तियों को लेकर कड़ा संज्ञान लिया है। अब इन शिक्षकों को रिक्त पदों की कमी से जूझ रहे दूरदराज और दुर्गम क्षेत्रों के स्कूलों में भेजा जाएगा। ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री अनिरुद्ध सिंह ने कहा कि ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज विभागों में जल्द 450 नई नौकरियों का प्रावधान किया जाएगा। इसके अतिरिक्त मनरेगा में कामगारों की ऑनलाइन हाजिरी का प्रावधान किया जाएगा। शिमला में भी अन्य महानगरों की तर्ज पर हाट बाजार के लिए जगह का चयन किया जाएगा, जहां पर स्वयं सहायता समूह अपने उत्पाद बेच सकेंगे और ऐसी व्यवस्था प्रदेश के हर शहर में की जाएगी। वे एक सम्मेलन के समापन समारोह में बतौर मुख्य अतिथि संबोधित कर रहे थे। कार्यक्रम के दौरान स्वयं सहायता समूह की महिलाओं द्वारा बनाए गए उत्पादों की पैकेजिंग में आने वाली समस्याओं पर चर्चा की गई। इस दौरान मंत्री ने कहा कि हिमाचल प्रदेश की विभिन्न पंचायतों की संस्कृति एवं भौगोलिक परिस्थिति को देखते हुए प्रदेश के 26 खंडों में स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को प्रशिक्षण दिया जाएगा तथा उन्हें सस्ते दामों पर पैकेजिंग सामग्री उपलब्ध करवाई जाएगी।